हिंदी की प्रतिनिधि कहानियों के चैनल में आपका स्वागत है। Aaj Suniye हिंदी की वर्तमान लेखिका कल्पना मनोरमा जी की लिखी हुई कहानी हंसो जल्दी हंसो। तो शुरू करते हैं कहानी। एहसासों की स्याही से कहानी लिखे तो ठीक, नहीं तो उसे चेज़ करते रहना अब टाइफाइड के लक्षणों से कम नहीं लगने लगा था। कभी कभी प्रकाशित आकांक्षा मन को जागृत करने में चुक जाती है और धुंधले निष्कर्ष व्यक्ति को चलाने में सहायक बन जाते हैं। बहरहाल उस दिन ऑफिस से लौटकर मेरा मन था कि जल्दी सो जाऊं और सुबह देर तक सोती रहूं, लेकिन बिस्तर पर पहुंचने के बाद स्मृतियों के चांद ने पुरजोर ज्योत्सना बिखेर दी तो नींद को चांद के हिंडोले पर छोड़ मैं खिड़की में जा बैठी। धरती के दुख रात के नीरव बहाव में बहते जा रहे थे और मैं हमदर्द उजाले की तलाश में भटकती जा रही थी। रात के स्याह सन्नाटे में पेड़ों पर हवा में झूलते पत्तों की खरखराहट और इक्का दुक्का पंछियों के चहकने से प्रहर बदलने की आहट ने विचारों से निकाल कर मुझे खिड़की के दरमियाँ कर दिया। घड़ी पर नजर गई तो कांटे रात के डेढ़ बजाते दिखे। क्षितिज पर जिधर मैं देख रही थी, लपलपा कर एक तारा टूटा और लकीर बनाता हुआ धरती की गोद में आ गिरा। देखते हुए विचार कौंधा, टूट कर तारे जब जमीन पर गिरते ही हैं तो लोग तारे क्यों बन जाते हैं? क्या गजब का कॉम्बिनेशन बिठाया है ऊपर वाले ने। जागते रहो। सोसाइटी के चौकीदार ने कबीर की भांति सोए हुओं को आगाह किया तो मेरी तंद्रा भंग हो गई और मुझे लगा कि अंधेरा सब कुछ यकसा कर सकता है मगर आवाज़ें नहीं छिपा सकता। अचानक बीच पीठ में झुरझुरी महसूस हुई और रोए खड़े हो गए। जिस प्रकार मेरा मन रीता रीता भटक रहा था, उसी तरह अक्टूबर की सहमी रात झींगुर की ताल पर मौन थिरक रही थी। शीशम की टहनियाँ हिल डुल कर कृत्रिम उजाले में छाया के चकत्ते उकेर रही थी। लाखों तारे में से एक, दो, तीन को तर्जनी से इंगित कर मैंने माँ को टटोलने की कोशिश की। माँ कहाँ छिपी हो? आज बहुत सी बातें करनी थी। बहुत खोजने पर जब किसी तारे में माँ को रोपित नहीं कर पाई तो एक उदास भाव उठने ही वाला था कि शीशम की अंतिम डाल पर एक चटक तारा दिखा। ये माँ नहीं तो क्या नानी है? हाँ, ये नानी ही है। मैंने खुद से पूछा भी और कहा भी। मेरी नानी हंसती बहुत थी, इसलिए पहचानने में देर नहीं लगी। हंसी पसंद माँ की बेटी, एक मेरी माँ सोच समझ कर हंसती और इसी बिना पर डांटते हुए मुझसे कहती थी, नानी की तरह सारा दिन हंसती हो, जरा तमीज़ सीखो कृपा। ज़्यादा हंसना उस दुख को मौन पीना है जो अपने हिस्से का होता ही नहीं।
ऐसा मेरी माँ को लगता था, जबकि हर छोटी बड़ी बात पर मैंने नानी को हंसते हुए ही देखा था, सो हंसना मुझे अच्छा लगने लगा था। हालांकि धीरे धीरे जब मेरा अनुभव पका तो ज़्यादा हंसने, बेबात के हंसने, फालतू में हंसने और अति हंसने में अंतर समझ आया। और ये भी कि नानी को कोई भी दुख दुखी नहीं कर सकता और सुख हंसी से ज़्यादा कुछ दे नहीं सकता। इसीलिए शायद उन्होंने सुख दुख को हंसी के भाव तौल लिया था। नानी की हंसी याद आई तो रात भी मुझे हंसती हुई सी लगने लगी। रात की हंसी यानी शून्य का महाविलास बिरला ही कोई महसूस कर पाता होगा। सोचते हुए खिड़की की नींद में खलल न पड़े, उसे बंद कर मैं बिस्तर की ओर लौट आई। अरे आप हंस रहे हैं, वस्तुओं को जागते सोते नहीं देखा? अरे भाई, वस्तुएं सोती भी हैं और जागती भी। इस बार सर्दियों में सीलिंग फैन को देखना कैसे चैन की नींद सोता है। खैर, यकीन नहीं मानोगे पर बहुत समय से मेरे साथ किताबें सोती हैं। वे मेरी व्यथा समझती हैं और मैं उनकी मनोदशा। गाँव तकिए का सहारा लेकर मैं बेड पर बैठ गई और रघुवीर सहाय की कृति उठा ली। मौका पाते ही कवि कानों में फुसफुसाया, हंसो हंसो जल्दी हंसो। क्यों भाई, हंसना इतना आसान है क्या जो कभी भी कहीं भी हंस पड़ूं? बचपन की बात और थी। यादों की रेल से नानी की याद जो उतरने वाली थी मेरे साथ यात्रा करने लगी। बात उन दिनों की है जब बच्चों के लिए शिमला, मनाली, लंदन और गोवा सब नानी के घर में सिमट आते थे। वार्षिक परीक्षा खत्म होने की प्रतीक्षा माओ को पूरे वर्ष रहती थी। आठवीं की परीक्षा के बाद मैं भी नानी के घर गई थी। घर के बाहर अहाते में झूला बन चुकी चारपाई में नानी अकेली बैठी थी। सूरज पश्चिम की ओर यूकेलिप्टस के झाड़ में अटका कसमसा रहा था। दो चार गौरैया अहाते में फुदक कर दाना खोज रही थीं। नानी मुस्कुराते हुए उंगली उठाए हवा में गोल गोल कुछ बना रही थीं। मैंने चारों ओर देखा, दूर दूर तक कोई नहीं था। माँ नम आंखों से नानी से गले लग गईं। नानी ने हंसकर माँ को पुचकार लिया। अरे कोई सुन रहा है, देवा आई है, जरा पानी ले आओ। नानी ने माँ को टटोल कर जब तसल्ली से अपने पास बिठा लिया तब मेरे बारे में पूछा, देवा कृपा कहाँ है? माँ ने मेरा मुलायम हाथ उन्हें पकड़ाया तो खींचकर उन्होंने मुझे अपने पास बिठा लिया और बहुत देर तक वे मेरे हाथ की उंगलियां, नाखून, बाहें, कंधे, सिर, माथा, कान, चेहरा हंसते हुए टटोलती रहीं। उस दिन नानी मुझे कुछ नहीं, बहुत ज़्यादा अजीब सी लगी थी। या हो सकता है कि समझदारी में नानी को पहली बार मैंने इस तरह ज़िंदगी को टटोल कर तलाशते हुए देखा था। सो मेरी घुटन और बेचैनी चरम सीमा लांघने को उत्सुक हो पड़ी थी। रात खाना खाने के बाद जब माँ मुझसे मिली, एक कसक के साथ मैंने उनसे पूछा, माँ नानी को कब से दिखना बंद हो गया है या वे जन्मांध हैं? जन्मांध? न, नहीं तो किसने?
लैंप की मध्यम रोशनी में मैंने देखा, माँ का चेहरा लाल हो आया था। जरा सी हवा लगते ही अपनों का दर्द कैसे सतह छोड़ आंखों में तिर जाता है, उस दिन देखा। नानी की मौन पीड़ा को जब माँ की आंखों में टीभते हुए पाया तो मैं खिसक कर उनसे चिपक गई। माँ की धड़कन बज रही थी। पता चला सांसें प्रेम में ही नहीं, दुख में भी बहुत शोर करती हैं। उस दिन पता चला कि माँ के जीवन के दुखों में से आधे दुखों का कारण नानी के जीवन में आई काली आंधी है। वे उसी में धूल धूसरित हुई पड़ी थीं। मैंने माँ का रुख अपनी तरफ मोड़कर कहा, नानी के बारे में और बताओ ना माँ। नानी जमींदार पिता की इकलौती संतान थीं। उनके पिता बड़े चाव से ज़िंदगी जीने वाले रईस इंसान थे। नानी की माँ का देहांत उनकी कम उम्र में ही हो गया था। फिर भी उनके पिता ने दूसरी शादी नहीं की। बेटी की परवरिश अपनी चाची, ताई और भाभियों की मदद से करते गए। नानी के पिता खाने पीने के शौकीन थे। शुद्ध मावे के पेड़ों को भी वे ताज़ा ताज़ा खाते या पीतल के चाकू से छील कर, क्योंकि पेड़ों के ऊपर पड़ी पपड़ी उन्हें दो चार दिनों में ही सख्त लगने लगती थी। उनकी इस आदत ने पेड़ों के छिलके खाने वालों की एक जमात इकट्ठी कर दी थी। उसी चहल पहल में नानी का सारा दिन खुशी खुशी निकल जाता। तुम्हारी नानी अपने पिता के साथ हिली मिली थी। वक्त के साथ आंख मिचौली करते हुए जब वे दस वर्ष की हुई, इस शर्त पर उन्हें ब्याह दिया गया कि गौना सोलह वर्ष की होने पर दिया जाएगा। जैसा उनके पिता ने चाहा वैसा ही हुआ। सोलहवें साल में नानी सौ बीघे ज़मीन की मालकिन बनकर ससुराल आ गईं और बिना किसी अकड़ धकड़ के नाना की गृहस्थी संभालने लगीं। समय की पीठ पर डोलते डोलते हवाएं भी निशान छोड़ जाती हैं। सो नानी पहले दो से तीन हुई, फिर चार और फिर देखते देखते दस बच्चों की माँ बन गई। तेज तर्रार अपनी सास के साथ भी वे इतनी शांति और सामंजस्य से जीती गईं कि बिना किसी दबाव के उनके सुबह शाम ढलते और उगते रहे। कहते कहते माँ अचानक मौन हो गई। पर माँ, नानी अपनी बात पर खुद ही क्यों हंस पड़ती हैं? ये तो बुरी बात होती है, मैंने जोर देकर कहा। हाँ है तो, लेकिन रात के अंधेरों से ज़्यादा दिन के अंधेरे खतरनाक डरावने होते हैं। इनमें फंसा आदमी कहीं का नहीं बचता। दिन का अंधेरा सिर्फ कमरों के कोने ही काले नहीं करता, बल्कि मन के कोनों को भीतर तक धुंधला बना देता है, जिनमें चांद ना जादुई रंगत बिखेरता है, ना तारे टिमटिमाते हैं और ना ही इनमें रात के अंधेरों जैसी आत्मीयता होती है। बेतुके अंधेरे के फेर में पड़कर तेरी नानी लगातार अपने को भूलती जा रही हैं। माँ ने अब की कुमलाई सी उबासी ली। अचानक मुझे अजीब सी गंध महसूस हुई। खिड़की से झांका तो अहाते में जहाँ नानी सोई थीं, पक्की नाली से बदबू उठ रही थी। उसी को हवा बहाकर मेरे कमरे तक ला रही थी। नानी वहाँ कैसे लेट सकती हैं, वहाँ तो कितनी बदबू। कहते हुए मैंने माँ की ओर देखा तो लगा बर्फ से गीली पिछौरी ने उन्हें कसकर लपेट लिया। रात का सन्नाटा मेरे कानों में भाएं भाएं बज उठा। सहम कर मैंने अपने घुटने माँ के पेट में छिपाने चाहे।
कृपा, ये तेरी नानी की नियति है या समय की कुचाल, ठीक से मुझे भी नहीं पता, लेकिन जब तुमने पूछा ही है तो ध्यान से सुनो। ठीक है ठीक है माँ, बताओ ना। तेरी नानी के जीवन में अंधेरा कोई टेर पुकार के थोड़े आया, वो तो बिना किसी संकेत और प्रमाण के आ डटा है। नहीं तो हंसते मुस्कुराते अपना आधा जीवन बुनते बुनते एक दिन उन्हें दिए की ज्योति में किरणें फूटती सी क्यों दिखने लगीं? जब उन्होंने अपनी बात सबको बताई तो जानकारों ने उनकी आंखों में मोतियाबिंद उतर आने की बात कही। उम्र के अधरस्ते पहुंचते नानी के कई बेटे बेटियां गृहस्थी वाले हो चुके थे। उनकी छोटी गहरी आंखों में मोतियाबिंद की सफ़ेदी फैलना एक आम बात माना गया, क्योंकि इस मर्ज का इलाज संभव हो चुका था। पर क्या पता था कि कल कल बहती मीठी नदी को परिस्थितियां भीतर की ओर मोड़कर ही दम लेंगी। बस एक बात का मलाल आज भी है और बना रहेगा कि पहले उन्हें डॉक्टर को दिखाना ही चाहिए का निर्णय देर से लिया गया। फिर जब मोतियाबिंद का ऑपरेशन सीतापुर के खैराबाद के आई हॉस्पिटल के जाने माने सर्जन एस के मित्तल से करवाने का निश्चय किया गया तो वहीं बार बार अस्पताल आना जाना न पड़े, किसी ज़्यादा अकल वाले की सलाह पर नानी की दोनों आँखों का ऑपरेशन एक साथ करवा दिया गया। नानी के साथ साथ हम सब खुश थे। पट्टी खुलने का दिन आया तो डॉक्टर ने पूरी सावधानी से पट्टी भी खोली। दोनों हथेलियां मलते हुए चाव से वो बोला, माता जी आंखें खोलिए और बताइए कैसा दिख रहा है। इधर देखिए मेरी ओर, बताइए कितनी उंगलियां हैं। अरे आंखें तो खोलो डॉक्टर, नानी ने कहा। डॉक्टर को जैसे करंट छू गया। नाना बताते थे उसका चेहरा फक पड़ गया। आगे झुककर उसने अपना हाथ नानी की आंखों के आगे ऊपर नीचे किया, लेकिन नानी ने पलकें नहीं झपकाईं। क्लिनिक में अचानक अकूत अंधेरा उमड़ पड़ा। चारों ओर सन्नाटा खिंच गया। कुछ मिनटों तक कोई किसी से न बोल सका। माताजी एक बार खिड़की के बाहर देखने की कोशिश कीजिए, डॉक्टर ने खेद के साथ कहा। कुएं में झांकने पर जैसा दिखता है वैसा ही कुछ, नानी ने चेष्टा रहित कहा। जीवन के दावानल में भीगी लकड़ी सी नानी धुधक उठी थी। देखने वालों ने महसूस किया। डॉक्टर ने हाथ मसलते हुए नाना से कहा, I am sorry, so sorry, it's very sad. ऐसा नहीं होना चाहिए था। इस फील्ड में काम करते हुए मुझे बीस वर्ष हुए, पर ऐसा केस तो कभी नहीं आया। अंधेरे की छटपटाहटें डॉक्टर के चेहरे पर पसर गईं, लेकिन नाना अपने निर्णय पर शर्मिंदा थे या नहीं, ये किसी ने नहीं जाना। हाँ, नानी की आंखों पर काली ढक्कनदार पट्टी जरूर बंधवा कर घर लौट आए थे। उसके बाद नानी की जो विधि बिगड़ी, उन्होंने क्या किसी ने भी कभी नहीं सोचा था। नाना पूजा के दौरान कई दिनों तक चुपके चुपके रोते रहे थे। बताने को क्या, लोग कुछ भी बताते रहे, लेकिन जो महिला न कभी खद्दर पर रीझी न सिल्क के लिए मछली, उसने अपनी आंखों का जाना भी सहज स्वीकार लिया। ये अचंभा था। उनके जीवन में पहले वस्तुओं ने, फिर व्यक्तियों ने चुपके से अपनी अपनी जगहें बदल लीं। नानी किसी गरीब की तरह बस सारा दिन हंसी को धोने सुखाने में गुजारने लगी।
मैंने देखा कि तेरी नानी को अंधेरे के साथ सामंजस्य बिठाने के बाद पहले आवाज़ें प्रिय हुईं, फिर जब खामोशियों की झिड़कियाँ उन्हें बेतहाशा सुनाई पड़ने लगीं, तब हर उस मौके पर वे हंसकर उसकी अहमियत गिराने लगीं जो उनके लिए अनिवार्य और कीमती था। लम्हा लम्हा उनके सुख दुख हंसी में मिला गए। जाकिर हुसैन तबले के रियाज के लिए जितने प्रतिबद्ध होंगे, नानी निरंतर हंसी के लिए प्रयासरत रहने लगी और देखते देखते उनकी सांसों में हंसी जीवन की तरह उतर गई। अंधेरे से भरे ठोकर खाए दिनों की शुरुआत में जब वे एक जगह बैठे बैठे ऊब जाती तो दीवारों का सहारा लेकर चल पड़ती और किसी न किसी से टकरा कर बैठ जाती। हाथों से दीवारों को टटोलती, कानों को उनसे लगाकर जीवन की आहट ऐसे लेती कि देखकर मन कसैला हो जाता। आंगन में बैठकर चौके की ओर दीदे फाड़ कर देखती तो मन होता कैसे अपनी आंख से थोड़ी सी रोशनी लेकर अम्मा की आंख में रख दूं। कोई किसी को पुकारता तो उसकी दिशा में उठ पड़ती और फिर टकरा जाती। माथे पर चोट फूल आती, बैठकर सहलाते हुए जोर से हंस पड़ती। उनके दिन इतने हंसने लगे कि रात की बेचैनियाँ तिरोहित हो गईं। इतने पर भी दुख का मन नहीं भरा और वो ज़्यादा नुकीला होकर उन्हें गुदगुदाने लगा तो उनका हंसना तीव्र से तीव्रतर होता चला गया। इस तरह गझिन दुख के एक दो दृश्यों में नहीं, तेरी नानी दयनीयता की पूरी पिक्चर में बदल गई। अब की मेरी माँ ने सिसक कर पीठ फेर ली थी। माँ को हमेशा लगता रहा था कि नानी अपनी पीठ छिपाने के लिए हास परिहास का चोंगा जबरन पहने रहती हैं, वरना किसी न किसी से तो उन्हें शिकायत होती, कभी तो मन का क्षोभ उगल कर अपना मन शांत कर लेती। लेकिन नानी को न बहू, बेटे, बच्चे से शिकायत थी, न ही ऊपर वाले के प्रति नाराज़गी। मानो दुनिया के सारे दुख एक तरफ और नानी की हंसी एक तरफ। जैसे जैसे मैं बड़ी होती गई, मैंने देखा नानी के हिस्से की धूप जब सब में बट गई तब नानी अकेले छाँव भरी आहटें तलाशने के लिए मजबूर हो गईं। नानी अपने सुख दुख की उलीचन में हंसी को गूंदने लगी। धीरे धीरे घर के चेहरे पर जो स्थायी रूप से तनाव जमा था पिघल गया। सभी अपनी अपनी ओर लौट गए और नानी सबकी ओर, लेकिन पहुंची कहीं नहीं। इतने पर भी समय उनके प्रति कानाफूसियों और दैहिक भाषा के साथ भड़ास उगलता चला गया। जैसे उनका समय पूरा धुंधला हुआ, अब नानी को सुबह से लेकर शाम तक किसी न किसी की ज़रूरत पड़ने लगी। ना चाहते हुए भी लोगों की खिसियाहटें बढ़ने लगीं। इसकी भनक लगते ही नानी खुशी खुशी अपने कामों को आगे की ओर स्थगित करना सीखने लगी। कपड़ों के रंग उंगलियों से टटोलती तो बिना चोटी हफ्ते हफ्ते गुजारने लगी। जुएं उनके स्थायी संगी बन गए। खाना खिलाने वाले को जल्दी होती तो वे दाल सब्जी कटोरी की जगह थाली में उड़ेल देते, जैसे गाय का चारा। उन्हें दिया जाने वाला गिलास भर दूध हमेशा ही ज़्यादा गर्म रहने लगा। परमानेंट उस पर पानी का पहरा लगा दिया जाता। तीन कपड़ों में से उनका साथ सबसे पहले ब्लाउज ने छोड़ा। ना मुराद ऐसे कहीं दब जाता कि खोजे नहीं मिलता।
अब बिन बटनों के ब्लाउज का तो खोना ही ठीक था। उसके बाद जब पेटीकोट भी उन्हें समय से नहीं मिलने लगा तो तमाम जीवन गांठ बांधकर धोती पहनती रही। खैर, धोती उनके प्रति सदा समर्पित इसलिए बनी रही क्योंकि नानी खुद उसे धोकर नल की टोटी या गुसलखाने के पास खूंटी पर जैसे टांग देती, वैसे ही दूसरे दिन उन्हें मिल जाती। मैंने देखा गर्मी की धूप उनके पायतानों घंटों खड़ी रहती, नहाने को तीसरा प्रहर लग जाता तो उफ न करती, चप्पल पलंग के पास न मिलने पर नंगे पांव चल पड़ती, तलवों में कुछ गड़ जाता तो उसके लिए डांटना दूर उनके हंसने में इजाफा हो जाता। प्यास जब गला खरोंचती तो उनकी हंसी का ताप बढ़ जाता। इस बात का अंदाज़ा मेरी माँ को हुआ जब उन्होंने खुद प्यास लगने पर धोखे से पूछ लिया था, अम्मा पानी पियोगी? और नानी दो गिलास पानी एक साथ गटक गई थी। नानी के मौन पर माँ स्तब्ध थी। फिर तो उनकी उम्र ज्यों-ज्यों ढलती गई, सुबह से लेकर शाम तक उन्हें अपनी बारी का इंतज़ार रहने लगा। वहीं हंसी अपना दायरा बढ़ाती चली गई। माँ अति व्यस्तता में कभी-कभी अचानक बोल पड़ती, कृपा तेरी नानी की हंसी के नीचे अनगिनत जिंदा नासूर हैं। काश कोई उनके मौन को पढ़ पाता और लिहाफ उठाकर मरहम लगा देता। दुनिया की नंगी सच्चाई को आँख वाले से ज़्यादा बिना आँख वाले साफ साफ देख लेते हैं और हंसी अपने बचाव में बड़े बेतुके तरीके अपनाती है। मुझे नानी को देखकर समझ आ गया था। उसके बाद नानी के घर जब भी जाना हुआ, उन्हें नहलाना, बालों में कंघी करना, घर में इधर उधर घुमाना मैं अपने जिम्मे ले लेती। जब आंख मीचे नानी हंसी में लहालोट नजर आती तो मैं उन्हें नीले आसमान की रंगत, भोर की नारंगी धूप, अबोध मुस्कान, अपनी हथेली पर मेहंदी का गेरुआ रंग दिखाने को मचल उठती। लेकिन उम्र की ढलान पर वे पहले से ज़्यादा हंसने और सोने लगी थीं। उनकी छाती से पल्ला सरकता तो मुझे बहुत झेप लगती। एक दिन मैंने उनसे कहा, नानी आप ब्लाउज पहनने लगो, मुझे अच्छा नहीं। अच्छा कृपा, अपनी आजी की अंगिया आपके लेती आना, कहकर तेज तेज हंसने लगी। उनका हाथ चौखट पर रखा था, किसी ने दरवाज़ा खोल दिया। उनकी कानी उंगली पिर गई, नाखून नीला पड़ गया। देखने वाले कराह उठे, लेकिन नानी उस टीसती नील पर भी हंसती रही। नानी, हंसने और रोने में कितना अंतर होता है? आप इतना क्यों हंसती हो जबकि आपके मुंह में एक भी दांत नहीं, जिन्हें देखकर कोई दूसरा भी हंस सके? इस बार मैंने उनसे गुस्से में पूछा था। कृपा, रोना किसी को सीखना नहीं पड़ता और हंसी सीखने में उम्र निकल जाती है। अब जबकि हमें हंसना आ ही गया है तो सोचती हूँ कि आखिरी दम तक बस हंसती रहूँ। कहते कहते वे रुक गईं, लेकिन उनके शब्दों की आंच मेरे मन को तपाने लगी थी। उनकी हंसी मेरे भीतर हिलकी बनकर उभरना चाह रही थी। तब तक नानी ने टटोल कर मुझे अपनी गोद में खींच लिया और नरम हथेली से माथा सहलाकर हंसने लगी। नानी के काले वर्तमान ने विस्तृत हो मुझे ढक लिया। गर्मी की छुट्टियां फिर आई थीं। नानी के घर जाने की तैयारियों में माँ जी जान से जुटी थी, तभी ननिहाल से खबर आई, नानी नहीं रही। डॉक्टर ने उनकी मृत्यु का कारण अति खुशी बताया था।
माँ, ऐसी कौन सी खुशी थी जो नानी सहन नहीं कर सकी और हंसी ने उनको दुनिया से मुक्त? मैंने पूछा। कृपा, तुम एक एकदम चुप चुप रहो और जाओ यहाँ से। रोते हुए माँ ने इतनी व्यग्र कठोरता से कहा कि मेरी लघु अधपकी भावुकता चटक गई। मैं जानती थी कि उत्तर उन्हें मालूम था, मगर वे देना नहीं चाहती थी। मैं जाकर दूर बैठ गई। रोते रोते ज़मीन पर उंगली से माँ कुछ लिख रही थी, जिसे पढ़ पाना असंभव था। जागते रहो जी, जागते रहो। चौकीदार की खुरदुरी खुमारी में डूबी भरभराई आवाज़ मुझे वर्तमान में लौटा लाई। नज़र घड़ी पर पड़ी तो महसूस हुआ कि रात अपने अंतिम चरण में डोल रही थी। सहाय की कविता हंसो हंसो जल्दी हंसो की किरचें अर्थ के साथ मेरे जहन में गहरे धंस चुकी थी। समझा था जिसे हंसी का नगीना वही दरका हुआ शीशा निकला। मैंने किताब तकिया के नीचे खिसका दी और आंखें मूंद ली। अभी आप सुन रहे थे कल्पना मनोरमा जी की लिखी हुई कहानी हंसो जल्दी हंसो। कहानी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। कल मिलेंगे फिर किसी उम्दा कहानी के साथ। आपका समय शुभ हो।